Hello everyone, तो कैसे हो आप लोग? एकदम ठीक ठाक। दोस्तों अभी बज रहे हैं रात के नेट साढ़े बारह और मैं बना रहा हूं आपके लिए एक प्यारा सा वीडियो पजल का, अर्थात पहेली का। मैं बता दूं कि हमारे क्षेत्र में आज लाइट नहीं थी, जिसकी वजह से मैं वीडियो दिन में नहीं बना पाया और शाम में वीडियो अपलोड नहीं हुआ, लेकिन रात को शूट कर रहा हूं। हो सकता है नेक्स्ट डे ये वीडियो आ जाए या तो फिर रात को ही अपलोड हो जाए। क्लियर? तो चलिए पहेली की ओर चलते हैं। बहुत ही मज़ेदार पहेली है ये, कमेंट में पूछा गया पहेली है। आप कमेंट में जब पहेली पूछते हैं और हम पढ़ते हैं तो वीडियो बनाने का पूरा मन करता है। हालांकि मेरे पास तो सिलेबस का बहुत भंडार पड़ा हुआ है, वीडियो बनाना बहुत सारा है, लेकिन पहेली का कुछ और ही मज़ा है। जो मेरा वीडियो देखते हैं रेगुलर पहेली वाला, उसको तो मज़ा आता ही होगा, है कि नहीं? मुझे पता है। तो देखिए ये पहेली पूछा गया है नरसिंह दान रावल के द्वारा। क्या पहेली है देखिए, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग पहेली है। क्लियर? लिखा गया है तीन जोड़ियों को नदी पार करनी है, मतलब तीन पुरुष और महिलाएं। पुरुष नहीं चाहता कि उनकी पत्नी के साथ कोई दूसरा आदमी हो, यानी कोई दूसरा पुरुष हो। एक नाव थी पर नाविक नहीं था। एक बार में दो लोग ही बैठ सकते हैं। बताओ छह लोग नदी पार कैसे करेंगे? देखिए सवाल को समझिए, बहुत ही मजा आएगा। एक नदी है, देख लिए नदी, ये नदी है और इस नदी में एक नाव है। चलिए हम नाव भी बना देते हैं। ये है नाव, ठीक है, ये नाव है और ये नाव में नाविक नहीं है, इस नाव में नाविक नहीं है। यहाँ पर बोल दिया गया है कि तीन जोड़ियों को नदी पार करनी है। तीन जोड़ी है, तीन जोड़ी को भी हम बना लेते हैं। तीन जोड़ी कहने का मतलब पति पत्नी, यानी कि तीन पत्नी और तीन पति, सबका अलग अलग, सेम नहीं। चलिए देखते हैं। अब यहाँ पर एक जोड़ी इस तरह से बनाते हैं, इसका भी दो आंख, इसका भी दो आंख, इसका हम बाल दे देते हैं। जिसका बाल रहेगा समझना कि इसका ये पत्नी है। चलिए एक जोड़ी बना दिए, दूसरा जोड़ी बनाते हैं। दूसरा जोड़ी, दूसरा जोड़ी किसमें बनाए, किसमें बनाए, अच्छा इसमें बनाते हैं। देखिए ये दूसरा जोड़ी है, इसका बाल है, बाल है मतलब इसका पत्नी है ये, ठीक है, ये दूसरा जोड़ी हुआ। अब तीसरा जोड़ी बनाते हैं ब्लैक से, बाल है मतलब कि ये पत्नी है। देखिए तीन जोड़ी है, पति पत्नी सब क्लियर। लेकिन यहां पर एक कंडीशन बोला गया, ये छेवों को यानी तीनों जोड़ियों को इस पार जाना है। एक नाव भी यहां पर मौजूद है लेकिन नाविक नहीं है, तो नाव चलाने के लिए तो एक आदमी होना जरूरी है। क्लियर। लेकिन यहां पर बोला गया कि पुरुष नहीं चाहता, पुरुष नहीं चाहता कि उनकी पत्नी उनकी पत्नी के साथ कोई दूसरा आदमी हो, मतलब कि कोई दूसरा पुरुष हो। ये कोई भी पति नहीं चाहता है, कोई भी पुरुष नहीं चाहता है। तब यहां पर देखिए कैसे हम पार करेंगे ताकि कोई पति जो है किसी के साथ छूट ना जाए, किसी पत्नी के साथ चले ना जाए, है कि नहीं। इन लोग को डर बना हुआ है आपस में, जो भी है अपना इन लोग का मैटर है। तो देखिए कैसे इस नाव से जाएगा, क्योंकि नाविक तो नहीं है। अगर नाविक रहता और कंडीशन में बोला गया कि भाई इसमें दो ही लोग बैठ सकता है, अगर दो ही लोग बैठ सकता है और नाविक रहता तो एक एक करके ले जाता, पहले पुरुष पहले पत्नी को ले जाता, छोड़ देता। लेकिन फिर भाई नाविक रहता, नाविक फिर लेडीज है कि पुरुष है ये भी डिपेंड करता है कि नहीं। तो क्वेश्चन में खैर दिया गया कि भाई नाविक नहीं है, तो मान लेते हैं नाविक नहीं है। अब इस छेवों को इस पार जाना है तो कैसे जाएंगे? देखिए कैसे जाएगा। अब सबसे पहले आप सोचिए कि कैसे हम पार करेंगे ताकि कोई भी स्त्री किसी पुरुष के पास, किसी दूसरे पुरुष के पास छूट ना जाए। अपने पति पास रहेगा चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दूसरे पुरुष पास छूटना नहीं चाहिए, ये कंडीशन है। तो देखिए कैसे पार करेंगे, एकदम सिंपल सा सवाल है, शायद आप जानते होंगे। देखिए ये दोनों को सबसे पहले नाव में बैठना होगा, ये दोनों नाव में बैठ जाएंगे। अब क्या करेंगे, ये दोनों इस पार पहुंच जाएंगे, दोनों इस पार पहुंच गए। दोनों इस पार जब पहुंच गए तो केवल पत्नी को छोड़कर पति जो है नाव को इस पार लेकर के आ जाएगा, है कि नहीं। भाई नाव में नाविक नहीं है तो नाव इस पार अगर आ जाएगा, दोनों आ जाएगा, फिर नाव इधर ही रह जाएगा, नाव को तो लेकर आना पड़ेगा ना। तो पत्नी को छोड़कर यहां पर ये जो पति है इधर आ गया, मतलब कि यहां से पत्नी गायब हो गई, यहां पर पत्नी नहीं है, पत्नी यहां आ गई, पति यहीं पर रहा, मतलब गया तुरंत आ गया। चलिए अब सेकंड बात करते हैं, सेकंड जोड़ी का। अब ये जो ये जो पुरुष है यहीं पर रहेगा। अब ये दोनों जोड़ियों को बोलेगा अरे भैया सब आप ही लोग जाओ, अगर हमसे डरता है कि हम तेरा पत्नी को रख लेंगे तो एक बात करो तुम ही लोग जाओ। अब ये दोनों नाव में बैठेंगे। अब जब जाएंगे तो यहाँ पर एक पुरुष रहेगा, एक स्त्री रहेगी, तो स्त्री जो है यहीं पर छूट जाएगी, यहीं पर छोड़ दिया जाएगा। अब दोनों स्त्री यहाँ पर रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, पुरुष तो नहीं ना है, क्लियर। अब ये जो पुरुष जो है गया था वो फिर नाव लेकर वापस आ जाएगा। समझ में आ रहा होगा, मुझे उम्मीद है समझ में आ रहा होगा। और ये स्त्री जो है वहीं पर रुक गई, मतलब कि स्त्री यहाँ से उस पार चली गई। अब ये पुरुष तो आ गया, अब बोलेगा अरे भैया अब हमसे तुम लोग डरता है तो एक बात करो, अब तुम ही लोग जो है चले जाओ, नाव में बैठकर चले जाओ उस पर। अब जब ये दोनों बैठे, अब जा, जाने लगे तो ये जो स्त्री है, स्त्री को फिर यहां पर छोड़ दिया गया, स्त्री को यहां पर छोड़ दिया गया, क्लियर। अब ये जो पुरुष है यहां पर आ जाएगा, आ जाएगा। अब ये स्त्री चली गई, इस पार चली गई। अब ये तीनों पुरुष इस तरफ हो गए, तीनों स्त्री इस तरफ हो गए। अब दो पुरुष कोई भी बैठेंगे, मान के चलिए कि ये दोनों पुरुष बैठे इस नाव में गए। अब मान के चलिए ये जो रेड वाला पुरुष है, रेड वाला, वो अपने पत्नी के साथ मिल गया, क्योंकि ये ज्यादा देर से बेचारा इंतजार कर रहा था, क्योंकि शुरू में ही अपनी पत्नी को छोड़ के आया था। तो यही उतर गया कि भैया तुम ही जाओ, हम बहुत देर से वहां इंतजार कर रहे हैं, अपने जोड़ी के साथ मिल गया, क्लियर।
अब ये जो पीला वाला आदमी है वो फिर से आएगा, फिर ये दोनों नाव में बैठेगा और इस पार आराम से चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, किसी का पत्नी किसी दूसरे पास नहीं चली जाएगी और आराम से छह वो इस पार के उस पार पहुंच जाएंगे। मैं क्वेश्चन के आधार पर मैं बता दिया कि ये कंडीशन है, इसी इसी तरह इसका आंसर होगा। और भी कुछ आंसर हो सकता है, कुछ हेरा फेरी करके छह वो इस पार पहुंच सकते हैं, लेकिन यदि आप थोड़ा सा मिस्टेक करेंगे तो फिर पता चलेगा कि किसी का पत्नी किसी दूसरे के पति के साथ रह गया। तो यहाँ पर कंडीशन में बोल दिया गया है कि पुरुष नहीं चाहता है कि उनकी पत्नी के साथ कोई दूसरा आदमी हो, मतलब कि कोई दूसरा पुरुष हो, और नाव एक ही नाव था और नाविक नहीं था, है कि नहीं, कंडीशन दिया गया था और कंडीशन को हम फॉलो करते हुए इस छह लोग को इस तरफ पहुंचा दिए, है कि नहीं। तो मुझे उम्मीद है कि ये पहेली, ये छोटा सा पजल, एकदम छोटा सा पजल जरूर समझ में आया होगा, मज़ा भी आया होगा। आप दूसरे के साथ इसको शेयर भी कर सकते हैं, है कि नहीं। और वीडियो पसंद पड़ा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।